नमस्ते। ये कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन सवाल भी होते हैं और किसी भी तरह की छोटी सी भी तकलीफ हो तो उसको दूर तो करना ही चाहिए। कभी-कभी क्या है, खान पान से और रात के जागरण से बाहर जाके हम लोग कुछ ऐसे पकौड़े यहाँ अच्छे मिलते हैं या दाबेली बाबेली ऐसे सब खाते हैं ना, तो तेल डबल डबल या गर्म होता है, ऐसे सब खाने से कोई तकलीफ होती है, लेकिन वो आगे बढ़ सकता है। तो इसको जब शीत पित्त हम कहते हैं Ayurveda में, पित्ती ऐसे भी कहा जाता है, अर्टिकेरिया लोग बोलते हैं। ये क्या है, जैसे मच्छर काटता है ना, तो बाद में त्वचा पर एक चकत्ते आते हैं ऐसे लाल कलर के। तो ऐसे जब चकत्ते अपने आप आ जाएंगे, मच्छर नहीं है, काटा नहीं है, कुछ नहीं है, शरीर पर कभी-कभी ऐसे ही वो निकल आते हैं, तो इसे शीतपित्त या पित्ती और अर्टिकेरिया ये सब कहते हैं लोग और कहा जाता है। इससे क्या होता है, खुजली खुजली होती है, फिर ज़्यादा खुजलाया तो उसको फटने से, स्किन फटने से फिर खून आ गया तो वो एक अलग तकलीफ, जलन होती है बहुत, और ये भी ठीक नहीं है। और वो थोड़ा एक चकत्ता आएगा, कभी कभी पेट पर इधर उधर इधर उधर भी ज़्यादा भी आ सकते हैं। तो ऐसे नहीं है कि एक ही तरह ये शीतपित्त आएगा। तो ये सब जो होता है इसके लिए एलर्जी नाम दे देते हैं लोग, बोले तुमको एलर्जी है, और फिर ऐसे एलर्जी के लिए कुछ गोलियां खाते रहते हैं। अभी पुरानी चीज़ है, बाहर निकाली या सफाई करते समय धूल या स्पर्श हुआ, घर साफ करते समय, दिवाली है, दीपावली है, दशहरा है, तो ऐसी धूल लगने से भी ऐसे कभी-कभी होता है, तो भी कहते हैं एलर्जी है, एलर्जी है। ये एलर्जी जो है ना, वो अपने आप तो ठीक होने वाली नहीं है। कभी-कभी ज़रा सा धूल होगी तो ठीक भी हो सकता है, लेकिन लोग एलर्जी की दवा गोलियां खाते रहते हैं। ये पित्त वात पित्त कफ ये जब ऐसे बढ़ता है तो अंदर से ये चकत्ते आते हैं, तो इलाज तो करना चाहिए। खाली उसके ऊपर एलर्जी की गोलियां खाएंगे तकलीफ बढ़ती रहेगी और फिर बाद में और तकलीफ होती है, वो काम नहीं करेगी दवा। तो सबसे पहले एक बात समझिए कि खान पान में परहेज, खट्टे पदार्थ बंद थोड़े दिन के लिए, जब ऐसे आता है तभी। फिर फर्मेंटेड जो पदार्थ है वो नहीं अच्छे, शिमला मिर्च है, बैंगन है, गोभी फ्लावर है, टमाटर इमली है, अंडा है, नॉनवेज है, तेल है, तेल में फ्राइड वस्तु है, और ये जो आलू कहते हैं हम लोग, इसके पत्ता बड़ा होता है, उसके भी एक ऐसी बनता है अच्छी चीज़, उससे भी बढ़ता है। तो ये चीज़ें थोड़े दिनों के लिए बिल्कुल मत खाइए। तो ये खाना बंद करेंगे तो वो एक तो गुण आ जाएगा, साथ में आसान उपाय भी दो तीन बताएंगे। कोकम ये जो है तो एक ग्लास है, उसमें ये ले लीजिए, उसमें दो तीन कोकम डाल दीजिए और उसके ऊपर उबलता हुआ पानी डाल दीजिए और ढक कर रख दीजिए। अब ये पानी ठंडा हो गया तो छान लीजिए। और ये जो खड़ी शक्कर है, ये इसलिए कि कायम ये खड़ी शक्कर मैं बताते रहता हूँ कि इसका ये पाउडर है, पाउडर बताऊंगा तो आप पीठी शुगर जो पाउडर शुगर लेके आएंगे वो नहीं काम करेगी। तो ये इसके अंदर खड़ी शक्कर मिलाइए और फिर ये पीजिए। और इसका ही पानी या ये जो ये छान कर जो ये निकले ना कोकम, वो भी अपने चकत्ते पर आप लगा सकते हैं। तो ऐसे ज़रा घिसिए तो एक काम हो जाएगा। पित्त कम करने के लिए ये जो है ना गिलोय, देखिए क्या मजबूत और अच्छी है, ऐसी गिलोय चाहिए, ऐसे सब इतना इतना पतला है एकदम और कुछ अंदर जान नहीं है, ये तो एकदम ऐसी है। ऐसी गिलोय लेना, एक उंगली इतना टुकड़ा गिलोय का लेके चार कप पानी, चार कप पानी में डालकर एक कप पानी रहे तब तक उबालिए उसको, और फिर थोड़ी कड़वाहट रहेगी लेकिन ये मिश्री डाल के ये खड़ी सारे अंदर ले लीजिए तो आपकी ये तकलीफ दूर होगी। और ये एक मुलेठी है, ये घिसकर इसमें घी मिलाना पेस्ट में और लगाइए तो भी फ़ायदा हो जाएगा। रात में सोने से पहले अविपत्तिकर चूर्ण, ये Ayurveda की एक बहुत पॉपुलर दवा है, दूसरा भी काम ज़्यादा फ़ायदा इससे होते हैं, तो ये लीजिए। या तो हम एक ये सैनकूल नाम का चूर्ण बनाते हैं, तो इससे सब निकल जाती है, पेट की गर्मी हो, आंतों में पेट में जो जमा हुआ पित्त है वो भी चला जाता है, तो ये भी आप निकाल सकते हैं। ये जो रोज़ वाटर एंड गुलाब जल, सिंथेटिक नहीं चाहिए, सचमुच का गुलाब जल चाहिए, और वो भी उसके ऊपर लगाने से खुजली वगैरह कम हो जाएगी। या ये रोज़ ब्यूटी तेल है वो लगाइए तो भी। और आखिर में ये तो है ही पित्त शांति गोलियाँ, तो ये गोली ले लीजिए तो इसका भी फ़ायदा होगा। ये बीमारी बहुत बड़ी नहीं है, इसलिए निगलेक्ट मत कीजिए। थोड़ा सा खान पान में सुधार कुछ दिनों के लिए, और या ऐसे कोई घरेलू इलाज करके इसका इलाज कीजिए और शांत रहिए।